स्वागत है आपका हमारे चैनल YOGA Education India में। विद्यार्थियों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको भक्ति वे योग के विषय में बताने वाली हूँ, जो आपके सिलेबस में भी है और इसको समझना परम आवश्यक है। तो चलिए ध्यान से समझना। विद्यार्थियों, सबसे पहले आप डिफिनेशन देख लें, यानी परिभाषा देख लें। भक्ति शब्द की व्युत्पत्ति भज धातु से हुई है। इसके डिफिनेशन है, भक्त शब्द की व्युत्पत्ति भज धातु से हुई है, जिसका अर्थ होता है सेवा करना या भजना, अर्थात श्रद्धा और प्रेम पूर्वक देवता के प्रति आसक्ति या रागात्मक आदि, ये सब। चलिए आगे समझें। अगला पॉइंट यह देखें, भज। भज धातु में किन किन प्रत्यय होने से भक्ति का निर्माण हुआ। भज धातु में तिन प्रत्यय होने से भक्ति का निर्माण हुआ। भज सेवायाम, अब यह देखें संस्कृत शब्द है भज सेवायाम, यानी सेवा करना, यानी किसकी सेवा? जिसकी भक्ति करते हैं, जिसकी भक्ति करते हैं, अपने आराध्य की, अपने देश की, देश के प्रति सेवा भाव कर रहे हैं, उसके प्रति कर्तव्य है, तो यह भी जो है एक भक्ति ही है। मातृ, पितृ, गुरु, देव आदि इसके अंतर्गत आ सकते हैं, यानी जिसके प्रति भी प्रेम भाव भक्ति हो, अर्थात सेवा, पूजा, उपासना, संगत, निष्ठा आदि, इस प्रकार से भक्ति करना है। तो विद्यार्थियों, आपने इन सब इन सभी तरीके से ध्यान से समझना, यानी भक्त शब्द की उत्पत्ति भज धातु से हुई, जिसका अर्थ है सेवा करना या भजना, अर्थात श्रद्धा और प्रेम पूर्वक देवता के प्रति आसक्ति। आप अगला पॉइंट देख लें, भज धातु में तिन प्रत्यय होने से भक्ति का निर्माण हुआ, भक्ति का निर्माण हुआ। जब यह प्रत्यय लगा, यानी तीन प्रत्यय लगा भक्ति धा, भज धातु में, तब भक्ति का निर्माण हुआ। और अगर एक वर्ड आता है भज सेवायाम, यानी सेवा करना, या इस प्रकार भी इसको समझ सकते हैं, यानी भज सेवायाम धातु तीन प्रत्यय लगने से भक्ति शब्द बनता है। कुल मिला के भक्ति करना, सेवा भाव करना। अब यह देख देख लें कि मतलब किसकी फिर सेवा, भज सेवायाम यानी किसकी सेवा, जिसकी भक्ति करते हैं, आराध्य, देश, माता पिता, गुरु, देव आदि, जिसकी भी भक्ति कर रहे हो उसे उनकी सेवा, पूजा, उपासना, संगत करना, निष्ठा, जिस रूप से आप भक्ति करना चाहें उस प्रकार से। सभी स्वतंत्र हैं, जिसका जहाँ पर मन लगे, जिस हिसाब से लगे, उस तरह वो भक्ति कर सकते हैं। अब या और अगला पॉइंट फिर देख लें। संस्कृत शब्द ही है जो ये भज है, भज मतलब सेवा करना, यानी त्यक कृत्य, त्यक और कृत्य यानी बना, जिसका अर्थ है अनुयायी, जिसका अर्थ, इसका अर्थ क्या निकल कर है, अनुयायी, उपासक, सेवक, अनुराग, भक्ति युक्त। एक पॉइंट ये आपने समझा, यानी भक्ति शब्द इसका डिफिनेशन समझा। दूसरा पॉइंट ये आपने समझा। तीसरा पॉइंट ये जो, ये तीसरा पॉइंट आपने ये समझा कि मतलब भज मतलब सेवा करना है ही, भज का मतलब सेवा करना, और तिक यानी तिक और कृत्य, तिक प्लस कृत्य, इससे बना है कृत्य माने करना, कृत्य माने करना, और फिर जिसका अर्थ है अनुयायी, उपासक, सेवक, अनुरागी, भक्त युक्त। तो आशा करते हैं आपने ये समझ लिया होगा, क्योंकि ये काफ़ी कंफ्यूजन पैदा करता होगा ना। आप चलिए नारद भक्ति सूत्र में क्या बताया गया है यह देख लें, और यह 1.2 में ही बताया गया है। सा तस्मिन परम प्रेम रूपा, यानी भगवान के प्रति प्रेम भाव को भक्ति कहा गया। अगला पॉइंट यह भी समझ लें इसी वक्त, यानी भगवान के प्रति उत्कट प्रेम ही भक्ति है, या फिर भगवान के प्र, यानी प्रभु के प्रति प्रेम भाव को भक्ति कहा नारद जी ने। अब शांडिल्य भक्ति सूत्र में क्या कहा गया? सा भक्ति परानुरक्तिकारी ईश्वरे है, सा भक्ति परानुरक्तिकारी ईश्वरे, इसका अर्थ यानी ईश्वर में परम अनुराग भक्ति है। सा भक्ति परा अनुरागरी ईश्वरे, सा भक्ति परानुरक्तिकारी ईश्वरे, यानी ईश्वर के प्रति या ईश्वर के ईश्वर में परम अनुराग भक्ति है। विद्यार्थियों शब्द चेंज है लेकिन बात सेम वही है। स्वामी विवेकानंद जी के अनुसार सच्चे व निष्कपट भाव से, सच्चे व निष्कपट भाव से ईश्वर की खोज करना ही भक्ति है। स्वामी विवेकानंद ने क्या कहा? सच्चे व निष्कपट भाव से ईश्वर की खोज करना ही भक्ति है। और व्यास जी ने क्या कहा? भगवान की पूजा अर्चना तथा उपासना आदि में विशेष अनुराग होना ही भक-, ही भक्ति है। विद्यार्थियों, भक्ति मन कर्म वचन से अपनाना भक्ति, यानी मन कर्म वचन, मनसा वाचा कर्मसा सभी से अपनाना भक्ति है। अब आगे यह देख लें कि भक्त के प्रकार, तो श्री कृष्ण कहते हैं अर्जुन से कि हे भर-, भरतवंशी अर्जुन, चार प्रकार के पुण्यशाली मनुष्य मेरा भजन करते हैं। कितने प्रकार के? चार प्रकार के पुण्यशाली मनुष्य मेरा भजन करते हैं। वे कौन से हैं? अर्थार्थी, आर्त, जिज्ञासु, ज्ञानी। यह गीता में सातवें अध्याय में और सोलहवें नंबर का यह श्लोक में यह बताया है, बताया गया है। यानी श्री कृष्ण जी अर्जुन अर्जुन से कहते हैं कि चार प्रकार के भक्त होते हैं, अर्थार्थी, आर्त, जिज्ञासु, ज्ञानी। तो सबसे निम्न अर्थार्थी में रख, अर्थार्थी आता है, फिर उससे उच्च आर्त, फिर उससे उच्च जिज्ञासु, सबसे श्रेष्ठ ज्ञानी ज्ञानी को रखा गया है। अब इसके, इसमें जो है आगे मैं आपको विस्तार से बताऊंगी। तो इतना आपने समझ लिया, परिभाषा समझ ली। भक्त शब्द की व्युत्पत्ति भज धातु से हुई है, जिसका अर्थ सेवा करना, भजना, अर्थात श्रद्धा और पूरे प्रेम पूर्वक देवता के प्रति आसक्ति, यानी भज। अगला पॉइंट यह दे, मतलब कई पॉइंटों से हमने आपको समझाने की कोशिश की है। धातु में कितने प्रत्यय होने से भक्ति का निर्माण हुआ, यानी भज या सेवायाम, यानी किसकी सेवा, जिसकी भक्ति करते हैं आप। और फिर भज यानी सेवा करना, भज जो संस्कृत शब्द भज है, यानी टिक, यानी इस भज प्लस टिक और कृत्य इससे बना है, ये इसका निर्माण हुआ है, जिसका अर्थ है अनुयायी, उपासक, सेवक, अनुरागी, भक्तियुक्त। फिर नारद भक्त सूत्र में क्या कहा है? सात अस्मिन परम प्रेम रूपा। यह सूत्र भी यह जो है आप नोट करके रख सकते हैं, क्योंकि यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर नारद भक्त सूत्र के विषय में अभी नहीं जानते हैं, यानी नारद भक्त सूत्र की जो के विषय में नहीं जानते हैं, तो अब वीडियो बना है, आप देख सकते हैं पिछले जाकर। और शांडिल्य भक्ति सूत्र, भक्ति सूत्र में क्या कहा गया? सा भक्ति परानुरुक्ति रे ईश्वरे। और स्वामी विवेका विवेकानंद में सच्चे व निष्कपट भाव से ईश्वर की खोज करना ही भक्ति है। और भक्ति किस प्रकार से आप अपनाएंगे? मन, कर्म, वचन से अपनाना ही भक्ति है। भक्ति के चार प्रकार। अब चार ये मैं आगे अच्छे से आपको पॉइंटों में समझाऊंगी, यानी नवधा, रागात्मक के और ये पराभक्ति, इन सबको मैं आगे बताने वाली हूँ। तो एक हो गई अपरा भक्ति और पराभक्ति। तो इसमें अपरा भक्ति में आती है नवधा भक्ति और रागात्मक भक्ति। यह बाह्य साधनों पर आधारित होती है और पराभक्ति चित्त से परमात्मा भक्ति होती है। यानी यह आगे मैं समझाऊंगी, चित्त से परमात्मा भक्ति होती है और केवल ईश्वर की भक्ति होती है और यह श्रेष्ठ भक्ति, इसे श्रेष्ठ भक्ति कहा गया है। अब आगे आप सबसे पहले भक्त के प्रकार जान लें और यह जान लेना कि आप किस प्रकार की भक्ति करते हैं। तो एक होता है, और क्रम से ध्यान रखना, अर्थार्थी, आर्त, जिज्ञासु, ज्ञानी। यानी पहला हो गया अर्थार्थी, दूसरा हो गया आर्त, और तीसरा हो गया जिज्ञासु, और चौथा हो गया ज्ञानी। तो अर्थार्थी वह भक्त है जो अर्थ के उद्देश्य से उपासना करे, यानी विभिन्न भगवान के सामने खड़ा हो और विभिन्न प्रकार की चीज़ों को मांगने की चेष्टा करे, यानी जिसमें उसका अर्थ स्वार्थ छिपा हो। और आर्त भक्त कौन होते हैं? वो होते हैं जो संकट काल में भगवान को याद करते हैं, यानी कोई संकट पड़ गया, कोई बीमारी हो गई तो भगवान को याद करेंगे, कहेंगे भगवान ठीक कर दो, ये सब इस तरह की उपासना करेंगे। और जिज्ञासु जो जानने की इच्छा, यानी जो जानना चाहते हैं परमात्मा के विषय में, यानी परमात्मा के विषय के बारे में जानना चाहते हैं, वे जिज्ञासु हैं। और ज्ञानी परमात्मा को जान चुके हैं, यानी ये सबसे श्रेष्ठ होते हैं। ज्ञानी चौथे नंबर पर आते हैं और सबसे श्रेष्ठ होते हैं, यानी आप चौथे मत करिए, इनको उच्च, उच्च आप इनको समझें, यानी ये ज्ञान प्राप्त कर चुके हैं, जो परमात्मा को साक्षात्कार कर चुके हैं, वही सबसे श्रेष्ठ हैं। तो अर्थार्थी हो गए, आर्त हो गए, जिज्ञासु हो गए, ज्ञानी हो गए, चार प्रकार के भक्त होते हैं। अब मैं आपको रागात्मक भक्ति के विषय में बता दूं पहले, तब मैं नवधा भक्ति को बाद में डिफाइन करके बता रही हूँ। देखो, रागात्मक भक्ति एक ही भाव आ जाए, रागात्मक भक्ति में एक ही भाव आ जाए, ईश्वर की उपासना 24 घंटे हो, ईश्वर की उपासना 24 घंटे हो, यानी भक्त करता हो। और नवधा भक्ति की चरम अवस्था होती है, यह नवधा भक्ति की चरम अवस्था होती है रागात्मक भक्ति। तब रागात्मक भक्ति की शुरुआत होती है। जब नवधा भक्ति की चरम अवस्था होती तब रागात्मक भक्ति की शुरुआत होती है। साधक को अपने आराध्य की झलक दिखाई पड़ती है। रागात्मक भक्ति में साधक को अपने आराध्य की झलक दिखाई पड़ती है। और कहाँ कहाँ पर, जैसे आसमान में उसको कभी दिखाई पड़ेगा, कभी पेड़ पर, कभी जलाशय पर, कभी मंदिर की प्रतिमा में दिखाई पड़ती है आदि में उसको दिखाई पड़ती है। तो ये रागात्मक भक्ति हुई। जैसे जो मीरा आदि की जो भक्ति थी वो इसी प्रकार के, उनको श्री कृष्ण की मूर्ति में श्री कृष्ण भगवान दिखाई नहीं पड़ते थे रियल में, वही यानी इष्ट देवता के प्रति राग हो जाता है। इसमें इष्ट देवता के प्रति राग हो जाता है। ये हो गई रागात्मक भक्ति। अब हम समझेंगे नवधा भक्ति को। विद्यार्थियों, नवधा भक्ति में समझने से पहले थोड़ा समझ लें कि भक्ति योग में भगवान को किसी रूप में मानना आवश्यक है। इस साधन की शुरुआत साधारण पूजा पाठ से होती है और इसके फिर नौ भेद होने के कारण होते हैं, यानी इसीलिए इसको नवधा भक्ति कहा जाता है। और इसे भक्त प्रहलाद ने प्रतिपादित किया था। इसी कारण श्रीमद् भागवत में इसका वर्णन है। इसका वर्णन नवधा भक्ति का विस्तार से वर्णन किया गया है श्रीमद् भागवत में। और किसमें, इस तरह याद कर लेना, seven point five point twenty three में।
ये श्लोक की संख्या यानी ट्वेंटी थ्री श्लोक नंबर, ये हो गया अध्याय, ये हो गया चैप्टर, खंड, चैप्टर, अध्याय जो है श्लोक की संख्या। इस तरह सेवन पॉइंट हो सकता है या ना पूछा जाए, इसका पॉइंट ना पूछा जाए, लेकिन ये आप मेन चीज़ों को ध्यान रखें। तो नवधा भक्ति, ये पहले इसका श्लोक देख लें। श्रवण कीर्तन विष्णु स्मरण, श्रवणम कीर्तन विष्णु स्मरणम या पाद सेवनम, अर्चनम वंदनम दास्यम सांख्य आत्मनिवेदनम। देखो, श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम सांख्य आत्मनिवेदनम, ये नौ प्रकार की नवधा भक्ति है, seven point five point twenty three. अब इनको थोड़ा सा डिफाइन करके समझ लें तो ध्यान से याद रहेगा। यानी श्रवण, कीर्तन, स्मरण, पाद सेवन, अर्चन, वंदन, दास्य, साख्य, आत्मनिवेदन। तो श्रवण के अंतर्गत भगवान के नाम और महिमा सुनना, श्रवण के अंतर्गत भगवान के नाम और उनका महिमा को सुनना श्रवण के अंतर्गत आता है। यानी कानों के द्वारा भगवान की भगवत महिमा, चरित्र, नाम व सत्संग सुनना व चर्चा करना श्रवण के अंतर्गत आता है। अब दूसरा कीर्तन, स्थितियों का गायन, वर्णन, गुणगान, गीत आदि कीर्तन के अंतर्गत आता है। यानी जैसे कि सत्संग जिसको कहते हैं, यानी भगवान की लीला, गीत आदि का गायन करना कीर्तन। स्मरण, तीसरा स्मरण, भगवान को याद करना, भगवान को याद करना, मनन करना, स्मृति करना, दोहराना, चिंतन करना, ये स्मरण है। पाद सेवनम, भगवान के कमल रूपी पैरों की सेवा करना, पद चिन्हों पर चलना। पाद सेवनम के अंतर्गत भक्त क्या करता है? भगवान के कमल रूपी पैरों की सेवा करता है और उनके पद चिन्हों पर चलता है। तो यह दो प्रकार से होती है, जैसे प्रतिमा की चरण सेवा करना या मन में भगवान के गुणों का चिंतन करना, ये सब। अब अर्चनम, भगवान की पूजा उपासना श्रद्धापूर्वक, यानी शास्त्र रीति अनुसार भगवान की पूजा अर्चना सामग्री आदि से अर्चना करना, पूजा अर्चना करना। वंदनम, तो वंदनम भगवान, भगवान के, भगवान की प्रार्थना करना, स्तुत गान करना, देव यज्ञ करना, प्रभु महिमा के गुणों का बखान करना, ये वंदन के अंतर्गत है। यानी प्रार्थना करना, स्तुत गान करना, देव यज्ञ करना, प्रभु महिमा के गुणों का बखान करना। अब दास्य भक्ति के अंतर्गत क्या आता है या देख लें। और वंदन मतलब अभिमान त्याग कर भगवान के सामने स्तुत गान करना। अब दास्य भक्ति यानी भगवान को स्वामी मानना, किसको? भगवान को स्वामी मानना और उनकी सेवा दास भाव से करना, उपा यानी उपास्य भाव से करना, यानी सरल भाषा में स्वामी व सेवक का व्यवहार, जिस प्रकार से राम और हनुमान जी का व्यवहार था। और साख्य, भगवान की मित्र भाव से सेवा करना, यानी भगवान की मित्र भाव से सेवा करना, मित्रवत व्यवहार। अब यह कैसा था? इसको किस सरल भाषा में किस प्रकार समझेंगे? यानी जैसे श्री कृष्ण के प्रति अर्जुन का भाव था, ठीक उसी प्रकार सखा भाव से, यानी भगवान की भगवान को मित्र भाव से, यानी भगवान की मित्र भाव से सेवा करना, यानी मित्रवत व्यवहार करना, अर्थात अपने देवता के प्रति मित्रता का भाव रखना, ये हुआ। अब आत्मनिवेदन, समर्पण, ईश्वर प्रणिधान, यानी समर्पण भाव, भगवान के प्रति समर्पण भाव, यानी ईश्वर प्रणिधान आपने पढ़ रखा होगा, पूरी तरह से समर्पित भाव भगवान को समर्पित कर देना, यानी अपना ज्ञान, बुद्धि, संकल्प, मन तथा कर्म आदि अपना सब कुछ ईश्वर को अर्पण करना व शरणागत हो जाना समर्पण भाव होता है, यानी आत्मनिवेदन होता है। तो कितने प्रकार की भक्ति हो गई नवधा? श्रवण, कीर्तन, स्मरण, पाद सेवनम, अर्चनम, वंदनम, दास्यम, साख्यम, आत्मनिवेदनम। अब पराभक्ति को थोड़ा सा डिफाइन कर दूं मैं। पराभक्ति रागात्मक भक्ति की चरमावस्था पराभक्ति है। किसकी? रागात्मक भक्ति की। और रागात्मक किसकी चरमावस्था है? नवधा भक्ति की। और पराभक्ति किसकी जो है चरमावस्था है? रागात्मक भक्ति की। तो रागात्मक भक्ति की चरमावस्था पराभक्ति है। यह साधक की उत्कृष्ट और अंतिम पराकाष्ठा है। पराभक्ति द्वैत नहीं रहता है, पराभक्ति जो है द्वैत नहीं रहता है। उपासक और आराध्य एक हो जाते हैं, यानी एक जैसा प्रतीत हो जाते हैं उपासक और आराध्य। और साधक को एकमात्र ब्रह्म का साक्षात्कार होता है। इसमें पराभक्ति में साधक को एकमात्र ब्रह्म का साक्षात्कार होता है। तो और यह सबसे उच्च श्रेष्ठ यानी केवल ईश्वर की भक्ति रह जाती है, यानी इसमें साधक को एकमात्र ब्रह्म का साक्षात्कार होता है। इन पॉइंटों को आप ध्यान रखना, यह सबसे श्रेष्ठ भक्ति है। विद्यार्थियों, इनको आप पॉइंटों में नोट कर सकते हैं कि भक्ति दो की दो श्रेणियाँ, पराभक्ति, अपरा भक्ति। अपरा भक्ति यानी गौण भक्ति, चित्त से परमात्मा, इसमें पराभक्ति में चित्त से परमात्मा भक्ति की जाती है, यानी चित्त से परमात्मा भक्ति की जाती है पराभक्ति में, और अपरा भक्ति में बाह्य साधनों द्वारा भक्ति की जाती है। तो इसमें आपने कितने जो है भक्ति को समझा? इसमें आपने परा अपरा, परा और अपरा भक्ति को समझा। पराभक्ति इसमें केवल ये सबसे श्रेष्ठ है। इसमें साधक को एकमात्र ब्रह्म का साक्षात्कार होता है। और उससे पहले जो भक्ति होती है, यानी सबसे पहले नवधा भक्ति, फिर रागात्मक भक्ति, फिर परा भक्ति। आप इसको जो है अपरा भक्ति के अंतर्गत रख सकते हैं, क्योंकि अपरा भक्ति में बाह्य साधनों द्वारा, तो बाह्य साधन नवधा भक्ति वगैरह सब बाह्य साधनों से ही तो जो भक्ति होती है। और परा भक्ति मान लो जो है परमात्मा से ही सीधा कांटेक्ट। और भक्त चार प्रकार के, अभ्यर्थ, अर्थार्थी, आर्त, जिज्ञासु, ज्ञानी। तो आशा करते हैं विद्यार्थियों आपने अच्छे से समझ लिया होगा। जहाँ कहीं ना समझ में आए कमेंट बॉक्स में शेयर करना, मैं आपको दोबारा समझा दूंगी। और खुद देखना, दूसरे बच्चों को ज़रूर शेयर करना, ताकि आपके साथ साथ दूसरे बच्चों को भी ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त होता रहे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा, ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। धन्यवाद विद्यार्थियों।